Hello everyone, this is Ritu and welcome to study more knowledge. तो एनसीईआरटी हिस्ट्री हम डिस्कस कर रहे हैं और इसमें हम डिस्कस कर रहे हैं CTET के प्रीवियस क्वेश्चंस जो कि डिफरेंट जो CTET के एग्जाम्स हैं उनमें पूछे गए हैं। तो ये हम चैप्टर वाइज प्रीवियस इनके कर रहे हैं डिस्कस। तो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे चैप्टर सिक्स नए प्रश्न नए विचार चैप्टर से जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं CTET के एग्जाम्स में। You can also follow me on social media, Facebook page, Insta I D and Telegram channel, link description में मिल जाएगा। क्वेश्चन है उपनिषद हैं, तो उपनिषद क्या है? यहाँ पर तीन स्टेटमेंट्स दी गई हैं इनके बारे में। सही ऑप्शन हो जाएगा फोर्थ, ए बी और सी सही है। यहाँ पर शिक्षकों और छात्रों के बीच बातचीत सरल सरल संवादों के माध्यम से प्रस्तुत किया गया है और विचार जो व्यक्तिगत आत्मा और सार्वभौमिक आत्मा के बारे में वर्णन करते हैं। तो ये हैं उपनिषद। थोड़ा सा जान लेते हैं। जिस टाइम पर बुद्ध उपदेश दे रहे थे, गौतम बुद्ध, तो उसी टाइम या फिर उससे थोड़ा पहले दूसरे अन्य चिंतक भी जो थिंकर्स होते थे तो वो भी कठिन प्रश्नों का उत्तर ढूंढने का प्रयास कर रहे थे। जैसे कि कठिन प्रश्न क्या है कि भाई डेथ के बाद भी लाइफ है क्या, क्योंकि इसके बारे में कोई नहीं जानता। यज्ञ क्यों करना चाहिए, क्या इस ब्रह्मांड में कुछ परमानेंट है यानी स्थायी है जो मृत्यु के बाद भी बना रहेगा। तो इन विचारकों ने इसे आत्मा या व्यक्तिगत आत्मा और ब्रह्म या सार्वभौमिक आत्मा के रूप में वर्णित किया। तो उनका मानना था कि भाई अंत में क्या होता है कि आत्मा और ब्रह्म दोनों एक ही हैं। इन विचारों को उपनिषदों में दर्ज किया गया था। वे बाद के वैदिक ग्रंथों का हिस्सा थे। उपनिषद का अर्थ होता है गुरु के समीप बैठना। तो इसमें कई सारी चीज़ें हैं, जैसे कि भाई ग्रंथों में शिक्षकों और छात्रों के बीच बातचीत होती है, सरल संवादों के माध्यम से विचार प्रस्तुत किए गए। उपनिषद विचारक जो थे वो पुरुष थे मेनली, अगर कहें तो वो भी ब्राह्मण और या फिर राजा। कभी कभी गार्गी जैसी महिला विचारकों का भी उल्लेख मिलता है जो अपनी शिक्षा के लिए प्रसिद्ध थी और शाही दरबारों में होने वाली जो डिबेट्स थी उनमें हिस्सा लेती थी। बुद्ध द्वारा लालसाओं व इच्छाओं की तृष्णा को निम्नलिखित में से क्या बताया गया? तो ये बताया गया तन्हा। जो तृष्णा होती है इच्छाओं की, उसको कहा इन्होंने तन्हा। जीवन कष्टों और दुख से भरा है, ऐसा इसलिए है क्योंकि हम लालसा और इच्छाओं से प्यार करते हैं जो अक्सर पूरी नहीं हो सकती हैं। उपयुक्त जो सिद्धांत है ये किसने दिया है? ये हो जाएगा option number third, Gautam Buddha ने दिया है ये सिद्धांत। तो थोड़ा सा देख लेते हैं इनके बारे में। बुद्ध ने शिक्षा दी थी कि ये जीवन जो है ना कष्टों और दुखों से भरा हुआ है और ऐसा हमारी इच्छा और लालसाओं के कारण होता है, जो कि भाई हम इच्छा करते हैं, जो कि डिज़ायर्स हमारी पूरी नहीं हो सकती, उनकी वजह से हम दुखी रहते हैं। तो कभी कभी हम जो चाहते हैं वो प्राप्त करने के बाद भी संतुष्ट नहीं होते। भाई किसी किसी की कोई इच्छा होती है वो पूरी हो जाती है, उसके बाद भी वो संतुष्ट नहीं होता। तो और या फिर और ज़्यादा हम पाने की इच्छा करते हैं। तो बुद्ध ने इस लिप्सा को तन्हा कहा है, तृष्णा कहा है। बुद्ध ने शिक्षा दी कि आत्मसंयम अपनाकर हम ऐसी लालसा से मुक्ति पा सकते हैं, यानी कि खुद पर हम एक तरह से सेल्फ कंट्रोल कर सकते हैं।
जब हम ऐसी चीज़ों से मुक्ति पा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विषम युग्म है, यानी कि ओड पेयर हमें यहाँ पर सेलेक्ट करना है। सिस्टम ऑफ फिलोसफी एक तरफ दिए गए हैं और एक तरफ उनके फाउंडर्स दिए गए हैं। तो यहाँ पर सही ऑप्शन हो जाएगा फोर्थ, वेदांत जैमिनी से सुमेलित नहीं है, बाकी सभी सुमेलित हैं। वैशेषिक कनाद ने दिया है। न्याय जो सिद्धांत है, न्याय दर्शन, न्याय दर्शन का सिद्धांत ये गौतम मुनि ने दिया है। योग दर्शन जो दिया है वो पतंजलि ने, और वेदांत जो दिया है ये यहाँ पर सुमेलित नहीं है। तो इनके बारे में देख लेते हैं। तो ये एक तरह से जो दर्शन है ये छह हैं, भारतीय दर्शन की छह दर्शन छह पद्धतियाँ हैं जिनको षड दर्शन कहते हैं। तो सदियों से भारत द्वारा सत्य की बौद्धिक खोज का प्रतिनिधित्व दर्शन की छह शाखाओं ने किया। भाई जो वो होता है ना कि भाई कुछ चीज़ें सर्च करनी है, कुछ प्रश्नों के जवाब ढूंढने हैं, तो उसी पर आधारित होता है दर्शन। तो ये वैशेषिक, न्याय, सांख्य, योग, पूर्व मीमांसा और वेदांत, वेदांत को उत्तर मीमांसा के नाम से भी जानते हैं। तो ये दर्शन की छह पद्धतियाँ हैं। अब इनके क्रमशः दिए गए हैं जो विचारक हैं, जिन जिन्होंने इनको दिया है इन पद्धतियों को। तो वैशेषिक तो दिए हैं कणाद ने, और न्याय जो है वो गौतम ने, सांख्य कपिल ने, योग पतंजलि ने, पूर्व मीमांसा जैमिनी ने, और वेदांत जो है व्यास ने। तो वहाँ पर वो थोड़ा सा रिवर्स कर दिया था ऑप्शन में। तो इनके द्वारा दी गई मानी जाती हैं जो आज भी देश में बौद्धिक चर्चा को दिशा देते हैं। जर्मन मूल के ब्रिटिश भारतविद फ्रेडरिक मैक्स मूलर के अनुसार दर्शन की इन छह शाखाओं का विकास कई पीढ़ियों के दौरान व्यक्तिगत विचारकों के योगदान से हुआ। तो यद्यपि ये एक दूसरे से भिन्न दिखते हैं, लेकिन सत्य की इनकी समझ में आधारभूत तालमेल दिखता है। वैसे वही जैसे ये सत्य की खोज करते रहें तो एक तरह से इनमें तालमेल देखने को मिलता है हमें। वैसे तो अलग लगते हैं कि भाई अलग हैं, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तालमेल मिलता है इनमें। जिस प्रकार नदियों का जल विशाल समुद्र में प्रवाहित होने पर अपनी पहचान खो देता है, ठीक उसी प्रकार वे अपना वर्ण, श्रेणी और परिवार सब त्याग देते हैं। उपरोक्त पथन जो कथन है वो निम्नलिखित में से किस पाठ से लिया गया है या फिर ग्रंथ से लिया गया है? तो सही ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा फर्स्ट, बौद्ध ग्रंथ से ये यहाँ पर लिया गया है। तो ये एक बौद्ध ग्रंथ से हमें पता चलता है कि भाई जिस तरह महासागरों में मिलने पर नदियों की अलग अलग पहचान जो है समाप्त हो जाती है। भाई जब नदी महासागर में मिलती है तो आप क्या पहचान पाओगे कि भाई कौन सी नदी है महासागर में ये? तो वो तो एक ही पानी हो जाता है महासागर का, तो नदियों का अस्तित्व खत्म हो जाता है एक तरह से। तो ठीक उसी तरह बुद्ध के अनुयायी जब भिक्षुओं की श्रेणी में प्रवेश करते हैं तो वे अपना वर्ण, श्रेणी और परिवार सब त्याग देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ, तो कहाँ पर बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ? ये हुआ बोध गया में। निम्नलिखित स्तूपों में किस एक को उस स्थान के रूप में चिन्हित किया गया है जहां बुद्ध ने पहली बार उपदेश दिया? तो ये हो जाएगा सारनाथ को। तो सारनाथ में पहली बार बुद्ध ने उपदेश दिया था।
कुछ जान लेते हैं थोड़ा सा इनके बारे में। बौद्ध धर्म के संस्थापक सिद्धार्थ थे, जिनको गौतम भी कहते हैं। उनका जन्म लगभग पच्चीस सौ वर्ष पूर्व हुआ था और ये वो टाइम था जब लोगों के जीवन में तेजी से परिवर्तन हो रहे थे। तो बुद्ध जो है ना क्षत्रिय थे, वो हमने अभी वर्ण व्यवस्था देखी थी ना, उसमें सेकंड नंबर पर जो थे वो क्षत्रिय थे, तो वही थे ये। और शाक्य नामक एक छोटे से गण से संबंधित थे। युवावस्था में ही ज्ञान की खोज में इन्होंने घर के सुखों को छोड़ दिया, मतलब बहुत ही यंग एज में इन्होंने घर छोड़ दिया था और अनेक वर्षों तक ये घूमते रहे और अन्य विचारकों से मिलकर चर्चा करते रहे। अंत में अगर हम देखें अल्टीमेटली ज्ञान प्राप्ति के लिए उन्होंने स्वयं ही रास्ता ढूंढने का निश्चय किया, भाई ज्ञान जो प्राप्त होगा वो कैसे होगा। तो इसके लिए उन्होंने बोध गया जो कि बिहार में है, उसमें पीपल के नीचे कई दिनों तक तपस्या की। तो अंत में उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ। इसके बाद वे बुद्ध के रूप में जाने गए ज्ञान प्राप्ति के बाद। तो यहाँ से वे वाराणसी के निकट स्थित सारनाथ गए, जहाँ उन्होंने पहली बार अपना उपदेश दिया। और कुशीनारा में मृत्यु से पहले का शेष जीवन उन्होंने पैदल ही एक स्थान से दूसरे स्थान की यात्रा करने और लोगों को एक तरह से शिक्षा देने में गुजार दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, जैन धर्म के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड, महावीर के उपदेश पंद्रह सौ साल पहले वल्लभी नामक स्थान पर लिखे गए थे। थोड़ा सा जान लेते हैं जैन धर्म के बारे में। बाद की सदियों में जैन धर्म उत्तर भारत के कई हिस्सों के साथ साथ गुजरात, तमिलनाडु और कर्नाटक में भी फैल गया। महावीर तथा उनके अनुयायियों की शिक्षाएं कई शताब्दियों तक मौखिक रूप में रही, मतलब लिखी नहीं गई थी, मौखिक रूप से चलती रही इनकी शिक्षाएं, टीचिंग्स जो थी। और वर्तमान रूप में उपलब्ध जैन धर्म की शिक्षाएं लगभग पंद्रह सौ वर्ष पूर्व गुजरात में वल्लभी नामक स्थान पर लिखी गई थी। मतलब जब रिटर्न फॉर्म में आई, कब लिखी गई? पंद्रह सौ साल पहले, तो गुजरात में वल्लभी नामक जगह पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, विनय पिटक एक ग्रंथ है जो कि अभिलेखित करता है, तो क्या अभिलेखित करता है? बौद्धों के नियम। तो विनय पिटक के अंदर जो बौद्ध धर्म से संबंधित नियम है वो इसमें मिलेंगे। बौद्ध में मतलब संघ में जो लोग रहते थे उनके लिए नियम थे कुछ। विनय पिटक ग्रंथ में आ, मतलब किससे संबंधित है ये? वही है बौद्ध संघ के नियम से। निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता बौद्ध और जैन दोनों धर्मों में है? तो ये ऑप्शन हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन, केवल वही सच्चा ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं जो घर त्याग देते हैं, ऐसा इन दोनों धर्मों में कहा गया था। संघ के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड, उन्हें भोजन के लिए भीख मांगने के लिए शहरों और गांवों में जाना पड़ता था। तो संघ के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। महावीर और बुद्ध दोनों का ही मानना था घर का त्याग करने पर ही सच्चे ज्ञान की प्राप्ति हो सकती है। तो ऐसे लोगों के लिए उन्होंने संघ नाम का संगठन बनाया जहां घर का त्याग करने वाले लोग एक साथ रह सकें। भाई जो घर छोड़ करके आ गए तो वो एक जगह पर कहीं तो रहेंगे ना, तो उसके लिए बनाया संघ नाम का संगठन। संघ में रहने वाले बौद्ध भिक्षुओं के लिए बनाए गए जो नियम थे वो उन्होंने विनय पिटक नाम में ग्रंथ में, मतलब विनय पिटक नामक ग्रंथ में ये मिलते हैं जो उन लोगों के लिए बनाए गए नियम थे।
विनय पिटक से ही हमें पता चलता है कि संघ में जो पुरुष और स्त्री थे उनके अलग अलग रहने की व्यवस्था थी। तो सभी व्यक्ति संघ में प्रवेश ले सकते थे। हालांकि संघ में प्रवेश के लिए सभी को मतलब अलग अलग लोगों से परमिशन लेनी पड़ती थी, जैसे कि वे बच्चों को अपने पेरेंट्स से परमिशन लेनी पड़ेगी, दासों को अपने स्वामी से जहाँ पर काम करते हैं, राजा के यहाँ काम करने वाले लोगों को राजा से परमिशन लेनी पड़ेगी, कर्जदारों को अपने देनदारों से, भाई जिनको उन्हें कर्जा देना है, और जो स्त्री थी उसको अपने पति से अनुमति लेनी होती थी संघ में प्रवेश करने से पहले। जैन और बौद्ध भिक्खु भिक्खुणियों के लिए आरंभिक विहार बने होते थे, तो ये बने होते थे लकड़ी के। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बाद में फिर ये ईंटों के बनने लगे, लेकिन स्टार्टिंग के जो थे वो लकड़ी के बनने लगे। ये रहने के लिए जगह थी एक्चुअली इनके, तो विहार कहलाते थे, रहने की जो इनकी जगह थी। तो ये पहले लकड़ी के बनते थे, फिर ईंटों के बनाए जाने लगे। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब कर लें चैनल को, जिससे कि आपको आगे के भी सभी नोटिफिकेशन एंड अपडेट्स मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए stay connected and keep watching study more knowledge. Thanks for watching.